आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो गाइस, तो हमारा क्वेश्चन है during isothermal expansion of an ideal gas there is no change in internal energy. तो हमसे क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि जब isothermal expansion होता है तो इसमें क्या होता है, आइसोथर्मल जैसे हम जानते ही हैं नाम, आइसोथर्मल में हमारा जो टेम्परेचर होता है वो क्या होता है, टेम्परेचर हमारा कांस्टेंट होता है। यहाँ पे हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, बाकी चीजें कांस्टेंट नहीं रहती हैं। तो आइसोथर्मल में जो होती है ideal gas जो हमने ली होती है, इसमें कोई भी internal energy में चेंज नहीं होता है। तो क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, ये हमें बताना है। तो बेसिकली आइसोथर्मल प्रोसेसेस जो होते हैं इनमें क्या होता है, चेंज इन, जो, जो हमारी इंथैल्पी होती है, जो इंथैल्पी होती है, इंथैल्पी क्या होती है इस केस में कांस्टेंट होती है। इंथैल्पी का मतलब क्या होता है, इंथैल्पी यानी कि जो हमारे सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में हीट एनर्जी एक्सचेंज हो रही है वो कांस्टेंट होती है। तो जब हमारे सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में कोई एनर्जी एक्सचेंज ही नहीं हो रही है तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि इसके अंदर internal energy क्या है, ये कांस्टेंट है, ये चेंज नहीं हो रही है, ये वही की वही है। इस केस में जो टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट ही रहता है और जो इंथैल्पी होती है वो भी कांस्टेंट रहती है isothermal expansion में। कुछ इस तरीके से अगर हम इसको डिराइव करें तो डेल ई क्या होता है, यहाँ पे डेल ई यहाँ पे जीरो होता है, वहीं डेल टी यहाँ पे भी वो भी जीरो होता है। चेंज इन टेम्परेचर हमारा जीरो है, चेंज इन एंथैल्पी हमारा जीरो है। अब हम इक्वेशन जानते हैं, इक्वेशन कौन सी equation, H is equal to E plus P V, ये इक्वेशन हम जानते हैं ना। तो यहाँ पे डेल एच क्या है, del H is equal to del E plus del P V लिख सकते हैं हम, इसे लिख सकते हैं ना। तो जब हम इसे लिखते हैं तो यहाँ पे पीवी जो होता है ये एनआरटी के बराबर हो जाता है। एनआरटी के बराबर क्यों हो जाता है, एनआरटी के बराबर इसलिए हो जाता है क्योंकि हमने जो गैस ली है वो क्या ली है, वो ideal gas ली है, ideal gas ली है। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारा पीवी है ये क्या है, ये एनआरटी के बराबर है। इस केस में जो हमारा पीवी है ये एनआरटी के बराबर है। तो जब एनआरटी के बराबर हो जाता है ये, तो अब हम यहाँ पे जब वैल्यू रखेंगे किसकी, जिसे हम लिख सकते हैं del H is equal to del E plus एन आर, क्योंकि एन और आर तो मोल्स, नंबर ऑफ मोल्स हमेशा ideal gas के क्या रहेंगे, कांस्टेंट रहेंगे। आर हमारा रिडबर्ग कांस्टेंट है जो कि हमेशा कांस्टेंट होता है 8.314, और टेम्परेचर डेल टी होता है, क्या होता है, डेल टी होता है। तो टेम्परेचर ही चेंज होगा केवल, और कुछ नहीं चेंज होगा। अब यहाँ पे हम अगर इसकी वैल्यू रखते हैं तो हमने पहले ही देख लिया था कि टेम्परेचर क्या है हमारा, कांस्टेंट है, टेम्परेचर है हमारा कांस्टेंट, इंथैल्पी है हमारी कांस्टेंट यानी कि जीरो, ये भी जीरो। तो जब ई जीरो और टी जीरो तो टी मल्टीप्लाई होके ये भी जीरो, तो हमारी जो डेल एच है ये क्या हो जाती है, ये भी जीरो। यानी कि जो हमारी चेंज इन internal energy यानी कि डेल एच है, ये क्या है, डेल एच यानी कि चेंज इन internal energy, ये क्या है, ये जीरो हो जाती है, यानी कि ये भी कांस्टेंट हो जाती है। तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, हमारा आंसर हो जाता है कि during isothermal expansion of an ideal gas there is no change in internal energy. ये स्टेटमेंट एकदम ट्रू है। क्या है, ट्रू है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।